श्री गंगानगर के अनुपगड में जोला चाप चंद रुपेयों के खातिर मरीजों के स्वास्ते से खिलवाड करते हैं। बांडा निवासी संदीप को भी जोला चाप ने मौत के मुँ में धकेल दिया। कई दिनों तक हॉस्पिटल में भरती रहने और लाखो रुपेय खर्च करने के बावजूद भी संदीप की जान नहीं बच पाई। करवाया गया जहां भैतर घंटे तक आईसी में रखने के बाद संदीप को होश आया। और बताया जा रहा है कि अभी भी संदीप का उपचार चल रहा है। इसी दौरान उनकी लाखो रुपेय खर्च हो चुके हैं। परिजनों के मताविक उन्होंने गहने गिर्वी रखकर और उधार मांग कर संदीप का जैसे तैसे उपचार करवाया। और इसके चलते संदीप और उसका परिवार मांसिक रूप से परिशान रहता है। परिट परिवार ने पोर्टल पर शुकाय दर्ज करवाकर उचित कारवाई की मांग भी की है। मेरे दोस्त परगड़ था मेरे साथ वो उसके साथ में घर आ गया उसके बाद में बेचित हो गया। मां उसके बाद अनुपट लेगे थे गरवाड़े। उसके बाद बीका नेर बीवेम में बीका नेर वाला ने पोल दिया थे एक रात रखा था जेपपुर ली जाओ इसको और उसके बाद में हम मावीर होस्पिटियों गए थे। वहां ऐसी हो मेरा खा मेरे को अभी तक कोई प्रोग्रम मारी सोर नी होई और ना वो सुनाई कर रहा ना पता करने आया आए अगी तक डब्र समीर आउटा जिनके बाद में पादा था एक लेक्टिपेट के आमेवा मिला जिसके इसके इंदर ड़क्त समीर आउटा रहा है को अभी इसमेर उदर गाल बाती है कि क्या वो बीडियस है नहीं है और वो जहां में जो मतन सावड़ा नाम का इस बढ़ना बेटा है जिसके पास तो हाजनिस्ट के में अडिकमर जिसमें प्रेट तो उसके अवाँ मंदे उसके बताया है और यह गतना चार्टों की पदाईसा देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1 TV News साथी बैल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पासकें ताजा खबरों की नोटिफिकेशन